So hello everyone, greetings of the day. मैं रवि तिवारी GATE ACADEMY के इस प्लेटफॉर्म में आप लोगों का स्वागत है। exam रेल की सीरीज में हम लोग और, अ, लास्ट सेशन में ट्रांसफार्मर के कुछ सेक्शन को हम लोगों ने हैंडल किया कि ट्रांसफार्मर में बेसिक कंस्ट्रक्शन जो था और ऑपरेशन पे कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने सॉल्व किया, एक हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस क्रिएट किया। आज की इस सेशन में अगेन हम लोग ट्रांसफार्मर के बारे में डिस्कशन करेंगे और ट्रांसफार्मर में भी equivalent circuit and voltage regulation से रिलेटेड क्वेश्चन पे आइडिया क्रिएट करेंगे। एंड then साथ बाई साथ आपका B double E basics of electrical engineering के वीडियोस भी आप लोगों को देखने के लिए मिल रहे हैं exam रेल की सीरीज में। तो चलिए सेशन को और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाते हैं, टू वे इंटरेक्शन रखते हैं कि अगर आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट आ रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताने की कोशिश करिए, हम लोग ज़रूर रेस्पॉन्ड करेंगे, राइट। तो डाउट्स अपने पूछिएगा कमेंट सेक्शन में। एंड एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, फॉर्म फिलअप होना 30 जुलाई 2024 से कुछ ही दिन में जस्ट लास्ट डेट देखने के लिए मिल रहा है आपको। तो लास्ट डेट पहुंचने से पहले ही आप फॉर्म फिलअप कर लीजिए, क्योंकि एक मिस्टेक और आरआरबी आपको दोबारा मौका नहीं देगा फॉर्म फिलअप करने के लिए कि आप rrb je 2024 के लिए एक फॉर्म में मिस्टेक कर लें अगर, तो दोबारा उसी सेम नेम से, सेम डेट ऑफ बर्थ से, सेम मोबाइल नंबर से आप फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, अच्छे से फॉर्म भरिए। rrb je 2024 में seven thousand nine hundred, nine hundred plus post देखने के लिए मिल रहे हैं। एंड, uh, GATE ACADEMY का जो कोर्स है ट्रिपल सेवन में अवेलेबल है, बोथ सी बी टी वन और सी बी टी टू आप लोगों को कवर कराया जा रहा है। इंडिपेंडेंस डे स्पेशल ऑफर में जो कैंडिडेट्स केवल सी बी टी वन के लिए इंटरेस्टेड हैं फोर डबल नाइन में परचेस कर सकते हैं। अदरवाइज बोथ सी बी टी वन और सी बी टी टू चाहिए ट्रिपल सेवन में आप एनरोल कर सकते हैं कोर्सेस में, राइट। तो चलिए बिना, बिना लेट किए हम लोग सेशन के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन रीड करिए और अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने की कोशिश करिए। बहुत सिंपल क्वेश्चन हैं। देखिए rrb je के एग्जामिनेशन में कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं पूछने वाला है, सिलेबस का कवरेज बहुत ज़्यादा है, तो उसी के अकॉर्डिंग अपना स्टडी प्लान बनाइए। फर्स्ट क्वेश्चन है एग्जाम इन एग्जामिनेशन के रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्टडी करिए। तो first question of the session है, in the approximate equivalent circuit of the transformer which parameters are typically neglected. तो आपको पता होगा एग्जैक्ट इक्विवेलेंट सर्किट क्या है और अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट क्या है। एग्जैक्ट इक्विवेलेंट सर्किट में कुछ इस तरीके से कंस्ट्रक्शन आपको देखने के लिए मिलता है कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है एंड then ये लीकेज रिएक्टेंस है एंड then आपका shunt branch parameter R naught. एक बार डिटेल में आइडिया क्रिएट करते हैं हम लोग, जिससे किसी भी तरीके का कोई डाउट ना रहे सेशन में। And this is the primary winding and this is secondary winding and secondary winding resistance, secondary winding leakage reactance. तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या सप्लाई किया हुआ है, सोर्स वोल्टेज V1 सप्लाई किया। यहाँ पे जो वोल्टेजेस इंड्यूस हो रहे हैं वो E1 इंड्यूस हो रहे हैं, प्राइमरी इंड्यूस वोल्टेजेस। ये सेकेंडरी साइड का E2 induce voltages and this is the terminal voltage V2। और यहाँ पे जो करंट फ्लो कर रहा है I2 फ्लो कर रहा है एंड यहाँ पे जो फ्लो कर रहा है ये करंट I1 फ्लो कर रहा है और यहाँ पे जो करंट है वो आई नॉट फ्लो कर रहा है, आई नॉट। और इसको हम लोग बोलते हैं आर नॉट और इसको कहते हैं एक्स नॉट। और ये क्या है, आर वन और ये एक्स वन, ये आर टू और ये एक्स टू। तो आशा करते हैं आपको इसके बारे में आइडिया होगा। This is the exact equivalent circuit of transformer, equivalent circuit. अब इसको आप चाहें तो प्राइमरी और सेकेंडरी साइड में रेफर कर सकते हैं कि secondary parameters refer to primary side और primary parameters refer to secondary side. तो इसमें कोई भी डाउट नहीं है। As per the number of turns आपको बहुत बेहतरीन आइडिया होना चाहिए पैरामीटर्स को रेफर करने का एक साइड से दूसरे साइड में। एक बार जस्ट डिटेल हम लोग देख लेते हैं, देन क्वेश्चन तो इजीली ही सॉल्व हो जाएगा, कुछ है कि थोड़ी क्वेश्चन में। In the approximate equivalent circuit of the transformer which parameters are typically neglected. और इसका अप्रोक्सीमेट वर्जन अगर हम लोग ड्रॉ करें या फिर प्राइमरी रेफर्ड सेकेंडरी रेफर्ड आप कर ही सकते हैं। और इसका अगर हम लोग एग्जैक्ट इक्विवेलेंट सर्किट को सारे पैरामीटर्स को प्राइमरी साइड अगर रेफर कर दें तो ये आर टू डैश हो जाएगा, ये एक्स टू डैश हो जाएगा and then this is V two dash and this is E two dash and this is E one, this side voltage is E one and this is R one X one and current here is I two dash, refer to primary है ना, and this is I one and this is I naught. यहाँ पे जो करंट फ्लो करेगा इस करंट को हम लोग कहते हैं I naught, no load current, and this is the supplied voltage. ये भी क्या है, एग्जैक्ट इक्विवेलेंट सर्किट है, रेफर टू प्राइमरी साइड आप कह सकते हैं, रेफर टू प्राइमरी साइड। अब इसमें फर्दर आइडिया अगर हम लोग क्रिएट करें कि अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट में अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट में आप क्या एजम्पशन करते हैं, दो क्या नेग्लेक्शन करते हैं कि because of no load current किसी भी तरीके का कोई वाइंडिंग में कॉपर लॉस नहीं हो रहा है। कि नो लोड करंट की वैल्यू क्या होती है, कम होती है, मिनिमम होती है। तो no load current of current के, no load component of current के कारण किसी भी तरीके का कोई वाइंडिंग रेजिस्टेंस का लॉस नहीं हो रहा है, वाइंडिंग कॉपर लॉस नहीं हो रहा है, ये आपका एजम्पशन रहता है। तो फर्स्ट एजम्पशन रहता है because of no load current. ये तो हम लोग डायरेक्टली लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, just erase it, I just want to erase it, wait for the second. तो किसी भी तरीके का कोई वाइंडिंग कॉपर लॉस नहीं हो रहा है नो लोड करंट के कारण। तो हम लोग अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट में इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, शंट ब्रांच पैरामीटर को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, इसको कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है। तो अप्रोक्सीमेट कर रहे हैं ना आप, तो इस तरीके से ये डायरेक्टली आप कुछ इस तरीके से फॉर्म कर सकते हैं अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट को। तो क्या नेग्लेक्ट कर रहे हैं हम लोग अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट में? देखिए इनका नेमिंग क्या है आप लोगों को पता होना चाहिए, इनकी नेमिंग क्या है। तो नेमिंग के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आर वन क्या है यहाँ पे, दिस इज, ये बहुत इंपॉर्टेंट से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। आर वन क्या है, primary winding resistance, winding resistance है ये, और ऑब्वियस बात वन लिखा है तो प्राइमरी वाइंडिंग रेजिस्टेंस है, winding resistance. And R two क्या है, आर वन और आर टू क्या है, वाइंडिंग रेजिस्टेंस है। एंड एक्स वन एक्स टू क्या है, एक्स वन एंड एक्स टू क्या है, वाइंडिंग लीकेज रिएक्टेंस है, वाइंडिंग लीकेज, लीकेज फ्लक्स होता है ना, लीकेज रिएक्टेंस, लीकेज फ्लक्स के कारण जो रिएक्टेंस का फॉर्मेशन हो रहा है उसको हम लोग वाइंडिंग लीकेज रिएक्टेंस कहते हैं। एंड देन आर नॉट और एक्स नॉट क्या है, R naught and X naught, चलिए आर नॉट क्या है, core loss, core loss component, core loss component को रिप्रेजेंट करने के लिए, core loss component of current को रिप्रेजेंट करने के लिए आर नॉट का यूज करते हैं हम लोग। एक्स नॉट क्या है यहाँ पे, मैग्नेटाइजिंग, रिएक्टेंस है। Are not और एक्स नॉट क्या है? Core loss component of current को रिप्रेजेंट करने के लिए। ये देखिए are not और एक्स नॉट किसी भी तरीके का मशीन में अवेलेबल नहीं रहेगा। आर वन क्या है? फिजिकली मशीन में अवेलेबल है। एक्स नॉट क्या है? सॉरी आर वन और आर टू फिजिकली मशीन में अवेलेबल है। प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग ये रेजिस्टेंस है, ये कॉपर कंडक्टर है तो इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, वो फिजिकली मशीन में अवेलेबल है। एक्स वन और एक्स टू क्या है? वाइंडिंग लीकेज रिएक्टेंस है, मशीन में अवेलेबल है। लेकिन आर नॉट और एक्स नॉट क्या है? इसको हम लोग बोलते हैं इमेजिनरी ब्रांच है। ये क्या है? इमेजिनरी ब्रांच, ब्रांच है ये, कि ये एक्चुअली मशीन में अवेलेबल नहीं है। Just no load current component के, नो लोड करंट कंपोनेंट के दो पार्ट होते हैं, एक होता है आईसी कोर लॉस कंपोनेंट और एक होता है magnetising current component, magnetising current component. ये दो चीजें होती हैं आई नॉट की, कि आईसी या फिर आईडब्ल्यू, आईसी भी बोल सकते हैं कोर लॉस कंपोनेंट, या फिर watt component of no load current, या फिर और आई म्यू को क्या कह सकते हैं? Magnetising current component of no load current, magnetising current component of no load current. तो जैसा कि आप लोग फेजर डायग्राम में देखते हैं कि इस तरीके से वोल्टेज फेजर होता है एंड then इस तरीके से हम लोग आई नॉट ड्रॉ करते हैं। तो आई नॉट के दो करंट कंपोनेंट है, राइट। कौन कौन से करंट कंपोनेंट है? एक I W है, एक I W है और एक आई म्यू है, आई म्यू है। तो देखिएगा I W वाला जो कंपोनेंट है, I W वाला जो कंपोनेंट है वो वोल्टेज के इन फेज में है। वोल्टेज और करंट कब फेज इन फेज में होते हैं? जब हम लोग रेजिस्टेंस यूज करते हैं। तो इसीलिए इस यहाँ पे are not से हम लोग यहाँ पे रिप्रेजेंट किए हुए हैं। एंड आई म्यू वाले कंपोनेंट को देखिए, वोल्टेज से करंट क्या कर रहा है? आई म्यू लैग कर रहा है 90 डिग्री, 90 डिग्री एग्जैक्टली लैग कर रहा है। इसीलिए हम लोग प्योर इंडक्टेंस यूज करते हैं, ideal inductance X naught, ideal inductance use करते हैं। I W और आई म्यू को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग आर नॉट और एक्स नॉट का यूज करते हैं। ये आपके मशीन में फिजिकली कहीं पे अवेलेबल नहीं है, फिजिकली कहीं पे अवेलेबल नहीं है, राइट। ये जस्ट इमेजिनेशन है, फिक्टिशियस इमेजिनेशन है, राइट। तो ध्यान दीजिएगा इन सारी चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पे क्वेश्चन था, in the approximate equivalent circuit of the transformer which parameters are typically neglected. तो आपने यहाँ पे क्या नेग्लेक्ट किया, क्या नाम था उसका?
क्या नाम था, core loss resistance and magnetising reactance को आपने नेग्लेक्ट किया ना अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट में, शंट ब्रांच पैरामीटर को नेग्लेक्ट कर दिया। Primary winding resistance, primary winding leakage reactance, secondary winding resistance, secondary winding leakage reactance, this is the R naught. और आर नॉट क्या होता है, core loss component, core loss resistance कह सकते हैं आप, and then magnetising reactance I mu, magnetising current component होता है जिसको एक्स नॉट से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं आई म्यू को, तो आप कह सकते हैं कि मैग्नेटाइजिंग लीकेज रिएक्टेंस। तो option A is correct, leakage reactance and core loss resistance. Leakage reactance को आपने नेग्लेक्ट किया क्या? देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस, यहाँ पे लिखा हुआ है लीकेज रिएक्टेंस। तो मैग्नेटाइजिंग रेजिस्टेंस कौन सा है, इसको हम लोग कह सकते हैं मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस। क्योंकि क्यों कह सकते हैं, क्योंकि इसका जो पार्ट होता है ये I W होता है, core loss component of current, and this is I mu, magnetising current component of current. तो कोर लॉस रेजिस्टेंस इसको कह सकते हैं उसी के अकॉर्डिंग, और इसको हम लोग कह सकते हैं मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस। लेकिन आप इसकी नेमिंग क्या करेंगे, ये लीकेज रिएक्टेंस है, तो लीकेज रिएक्टेंस नेग्लेक्ट किया क्या? नहीं। अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट में प्राइमरी वाइंडिंग रेजिस्टेंस है, प्राइमरी वाइंडिंग लीकेज रिएक्टेंस है, सेकेंडरी वाइंडिंग रेजिस्टेंस है, secondary winding leakage reactance. Shunt branch को नेग्लेक्ट किया हम लोगों ने, तो शंट ब्रांच में क्या था, core loss resistance and magnetising reactance था। Option A is correct answer कि इसको हम लोग नेग्लेक्ट करते हैं, magnetising reactance and leakage reactance. Magnetising reactance आपने नेग्लेक्ट किया and leakage reactance, leakage reactance नहीं नेग्लेक्ट किए। ऑल पैरामीटर्स आर कंसीडर, तो option A is correct answer ना। तो आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए ना, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। Next, exact equivalent circuit, what is the main difference. अच्छा, यहाँ पे एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आर नॉट और आर वन में कौन बड़ा है, आर नॉट क्या रिलेशन है इनके बीच में, R naught, X naught, R one, sorry just a second, यहाँ पे एक और क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, उसको भी कवर कर लेते हैं हम लोग जब ये इतना डिस्कशन कर ही लिए कि R one, R two and X one, इनमें क्या डिफरेंस है, कौन सी वैल्यू बड़ी है कौन सी वैल्यू छोटी, बताइएगा कमेंट सेक्शन में। आप लोग बताने की कोशिश करिएगा। अगर फिर भी आपको डाउट होता है तो हम लोग सेपरेटली वीडियो बता बना देंगे इसके लिए कि आर नॉट और एक्स नॉट और आर वन और एक्स वन में क्या डिफरेंसेस है, कौन सी वैल्यू बड़ी होगी कौन सी वैल्यू छोटी देखने के लिए मिलेगी, बताइएगा। देखिए आर नॉट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, R naught is nothing but E one divided by I W, right, E one divided by I W. And X naught को हम लोग क्या लिख सकते हैं, X naught is equal to E one divided by I mu, I mu ऐसा लिखा जा सकता है कि नहीं? देखिएगा कहाँ से लिख सकते हैं, सर्किट से लिख सकते हैं। Are not is equal to, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, this is R naught, right. Are naught यहाँ का वोल्टेज क्या है, इसके अक्रॉस का वोल्टेज ई वन है ना, तो ई वन डिवाइडेड बाई कौन सा करंट फ्लो कर रहा है, I W, तो are is equal to क्या होता है, वी डिवाइडेड बाई आई होता है। Similarly X naught is equal to V divided by I, तो कौन सा वोल्टेज है इसके अक्रॉस का, E one divided by I mu, I mu current flow कर रहा है, तो E one divided by I mu हम लोगों ने लिखा हुआ है। बस इसमें क्या डिफरेंसेस है, कुछ, अ, और थोड़ी बात कर रहे हैं हम लोग। तो ध्यान दीजिएगा, जब आप फेजर डायग्राम ड्रॉ करते हैं तो एक बात आपने नोटिस किया होगा कि वोल्टेज और current, no load current component यहाँ पे आप रिप्रेजेंट करते हैं, और इसके दो कंपोनेंट होते हैं, एक I W और एक आई म्यू। तो I W को आप छोटा रिप्रेजेंट करते हैं एंड I mu वाले कंपोनेंट को बड़ा रिप्रेजेंट करते हैं। मैग्नेटाइजिंग करंट कंपोनेंट बड़ा होता है, तो मतलब ऑब्वियस सी बात है, यहाँ से आपको आइडिया होगा आई म्यू की वैल्यू बड़ी होती है। जब आई म्यू की वैल्यू बड़ी होती है तो एक्स not की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, और I W की वैल्यू क्या है, यहाँ पे छोटी देखने के लिए मिलती है। जब ये छोटा है तो are not की वैल्यू क्या होगी, बड़ी होगी। तो are not और एक्स not में हम लोग कंपैरिजन करें तो किसकी वैल्यू बड़ी होगी, R naught is greater than X naught, R naught is greater than X naught, R naught is greater than X naught. R naught और एक्स not में कौन बड़ा होगा, are not बड़ा होगा, एक्स not छोटा होगा। व्हाट अबाउट आर वन और एक्स वन, आर वन और एक्स वन में क्या रिलेशन है, या फिर कौन बड़ी है वैल्यू, कौन सी छोटी है? तो देखिए आर वन क्या रिप्रेजेंट करता है, आर वन वाइंडिंग का, प्राइमरी वाइंडिंग का लीकेज रिएक्टेंस है, इसमें करंट, सॉरी, आर वन क्या है, वाइंडिंग का रेजिस्टेंस है कि करंट फ्लो करेगा। ऑब्वियसली बात है, ये एक सिंपल सा कंडक्टर है, इसमें करंट इंजेक्ट करें तो करंट के इंजेक्शन पे आई स्क्वायर आर लॉसेस होंगे ना, कॉपर लॉसेस होंगे। उसको रिप्रेजेंट करने के लिए रेजिस्टेंस के थ्रू हम लोगों ने रिप्रेजेंट किया कि करंट यहाँ पे I one flow करेगा तो ये कौन सा लॉस प्रोड्यूस करेगा, I, sorry what happens, just undo the things, wait for the second. हाँ, तो now it is okay. तो आई स्क्वायर आर लॉस यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, I square R loss, copper loss, let us change the pen colour, I square R loss देखने के लिए मिलेगा। और जब आई स्क्वायर आर लॉस देखने के लिए मिलेगा तो उसी चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग रेजिस्टेंस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप चाहते हैं क्या कि, और एक्स क्या है, एक्स क्या है, एक्स क्या चीज को रिप्रेजेंट करता है? लीकेज फ्लक्स, लीकेज रिएक्टेंस है ना, this is leakage reactance, reactance कि लीकेज फ्लक्स होने के कारण मशीन में लीकेज फ्लक्स कौन सा फ्लक्स होता है कि primary induced flux secondary winding को रीच नहीं कर पा रहा है, उस फ्लक्स को लीकेज फ्लक्स हम लोग बोलते हैं। This is primary winding and this is secondary winding. और फ्लक्स आप लोगों को पता है कुछ इस तरीके से क्रिएट होता है ना, किसी दूसरे पेन से हम लोग रिप्रेजेंट करना चाहें अगर, तो फ्लक्स आपके मशीन में कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट होता है। What happens यार, फ्लक्स आपकी मशीन में कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट, अ, फ्लो करता है कि ये प्राइमरी से इंड्यूस्ड फ्लक्स था जो कि सेकेंडरी वाइंडिंग को रीच कर रहा है, ये नहीं कर रहा है। तो इसको हम लोग बोलते हैं म्यूचुअल फ्लक्स, कि प्राइमरी से प्रोड्यूस्ड फ्लक्स सेकेंडरी वाइंडिंग को रीच कर गया। और ये वाले फ्लक्स को हम लोग बोलते हैं लीकेज फ्लक्स, कि ये प्राइमरी से इंड्यूस्ड फ्लक्स था, सेकेंडरी वाइंडिंग को रीच नहीं कर पाया, लीकेज फ्लक्स। तो इस लीकेज फ्लक्स को रिप्रेजेंट करने के लिए लीकेज रिएक्टेंस हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। लीकेज रिएक्टेंस के थ्रू हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो आशा करते हैं आपको आइडिया हो रहा होगा कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है मशीन के अंदर। तो वाइंडिंग रेजिस्टेंस के बारे में अभी बात कर लिया, लीकेज रिएक्टेंस के भी बारे में बात कर लिया। इन दोनों में कौन सी वैल्यू बड़ी होगी, कौन सी वैल्यू कम होगी, तो ध्यान दीजिएगा। वाइंडिंग का रेजिस्टेंस आप चाहेंगे ना अपने मशीन में कि मिनिमम से मिनिमम कोर लॉस हो, मिनिमम से मिनिमम कोर लॉस हो। ऑब्वियस सी बात है, आप मशीन को कुछ इस तरीके से डिजाइन करेंगे कि इसमें जब करंट फ्लो करे तो I square R loss, copper losses जो हो रहे हैं वो मिनिमम से मिनिमम पॉसिबल हो, मिनिमम से मिनिमम पॉसिबल हो। तो वाइंडिंग रेजिस्टेंस हमेशा हम लोग कम रखने की कोशिश करते हैं, जबकि लीकेज रिएक्टेंस भी हम लोग, आप चाहेंगे क्या जानबूझ के कि लीकेज फ्लक्स ज़्यादा हो मशीन में, आप कम ही करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जनरलाइज्ड वे में हम लोग बात करें तो एक्स की वैल्यू are से, देखिए ये स्मॉल में मैंने लिखा हुआ है, small x and small r, R naught और एक्स नॉट को कैपिटल लेटर में लिखा हुआ था, तो ये आइडिया मिल रहा है कि एक्स से एक्स बड़ा होता है आर से, कि वाइंडिंग रेजिस्टेंस को आप कम रखने की कोशिश करेंगे, लीकेज रिएक्टेंस को भी कम रखने की कोशिश करेंगे, लेकिन कंपैरेटिवली किसी भी मशीन में, सारी की सारी मशीन्स में, DC machine, synchronous machine, induction machine, transformer, X by R ratio greater than one होता है। एक्स की वैल्यू हमेशा हाई होती है कंपैरेटिवली। आर भी कम रखने की कोशिश करेंगे, एक्स भी कम रखने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक्स की वैल्यू स्लाइटली ग्रेटर होती है सारी की सारी मशीन्स में। तो are not और एक्स नॉट का एक्स और आर से कंपैरिजन करें हम लोग, small x and small r से कंपैरिजन करें तो कौन सी वैल्यू बड़ी होगी, कौन सी वैल्यू कम होगी। देखिएगा Are not और एक्स नॉट क्या है, फिक्टिशियस ब्रांच के पैरामीटर्स हैं कि वोल्टेज के साथ ये ऐसा करंट है जो कि इन फेज है, मतलब कि इसको रिप्रेजेंट करने के लिए, इसको रिप्रेजेंट करने के लिए किसी रेजिस्टेंस से ही करेंगे, तो ये आइडियल रेजिस्टेंस है, बहुत ज़्यादा हाई वैल्यू है ये। और यहाँ पे वोल्टेज के साथ ये करंट क्या है, लैगिंग पे रिप्रेजेंट कर रहा है, एग्जैक्टली 90 डिग्री लैग को रिप्रेजेंट कर रहा है। उसको रिप्रेजेंट करने के लिए आइडियल इंडक्टर हम लोगों ने यूज किया हुआ एक्स नॉट. आर नॉट और एक्स नॉट की वैल्यू क्या है, आइडियल है, इनकी वैल्यू हाई है और वेरी वेरी हाई है कंपेयर टू एक्स और आर। तो ओवरऑल आपको कंक्लूजन ये देखने के लिए मिल रहा है कि R naught is greater than X naught is greater greater than X greater than R. तो ये रिलेशन हमेशा माइंड में रखिएगा, इसके बेसिस पे प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसके बेसिस पे प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं, ध्यान दीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम लोग। What is the main difference between the approximate and equivalent circuit of the transformer? What is the main difference? Core loss resistance is included in the exact circuit. Just a second, 6 o'clock, wait for the second. So what is the main difference between the approximate and equivalent circuit of the transformer? Core loss resistance is included in the circuit. Magnetizing reactance is excluded from the exact circuit. Only leakage reactance. तो core loss resistance is included in the exact circuit. तो ये सही है, core loss resistance R naught को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ना, इंक्लूड करते हैं एग्जैक्ट इक्विवेलेंट सर्किट में, जबकि अप्रोक्सीमेट में नहीं करते हैं। तो यही डिफरेंस है। Magnetizing reactance is excluded from the exact circuit, नहीं, ये बिल्कुल गलत है, ये भी रहता है। Only leakage reactance is consider in, no, ये भी केवल ओनली थोड़ी, आर नॉट भी होता है, एक्स नॉट भी होता है, एक्स, एक्स भी होता है और स्मॉल आर भी होता है। The exact circuit ignores all parameters, नहीं, ऐसा भी नहीं है, सारे पैरामीटर्स को कंसिडर करते हैं। Option A is correct, right. तो किसी भी तरीके का कोई डाउट नहीं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Uh, then representation of parameters in a transformer equivalent circuit, how is the core loss resistance represented? तो कोर लॉस रेजिस्टेंस कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है? Transformer equivalent circuit, how is the core loss resistance represented? तो आर, आर नॉट को ही कोर लॉस रेजिस्टेंस बोलते हैं ना, आर नॉट को, और ये किसके साथ पैरेलल में होता है? एक्स नॉट के साथ। तो ये दोनों पैरेलल होते हैं, R naught and this is X naught, I W और आई म्यू, ये कैसे होते हैं? पैरेलल में होते हैं। तो देखिएगा, in a parallel with magnetizing reactance, option A is correct है, कोई सोचने की बात ही नहीं है, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं, बस एक बार आपको पढ़ना है, बेसिक आइडिया क्रिएट करना है। In series with the primary winding, in series with the secondary winding, in parallel with the secondary winding, no, this all wrong, option A is correct.
देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखिएगा हिंदी भी दिया हुआ है, जो स्टूडेंट्स हिंदी में कंफर्टेबल हैं हिंदी वाला भी क्वेश्चन रीड कर सकते हैं, क्योंकि इंजीनियरिंग किसी लैंग्वेज डिपेंडेंट नहीं है, इंडिपेंडेंट है लैंग्वेज के, कॉन्सेप्ट डिपेंडेंट है। नेक्स्ट हम लोग बात करें equivalent circuit refer to primary side. When the equivalent circuit of the transformer is referred to the primary side, how is the secondary side re- resistance represented? When the equivalent circuit of the transformer referred to the primary side, how is the secondary side resistance represented? तो देखिए ये सेकेंडरी साइड का रेजिस्टेंस था R2, इसको अगर हम लोग प्राइमरी साइड रेफर कर दें तो R2 dash, R2 dash से रिप्रेजेंट करते हैं, और R2 dash is, uh, is equal to क्या हो जाएगा, R2 multiplied with something number of turns कि N1 by N2 whole square, ऐसा कुछ करते हैं हम लोग ना। तो transfer to primary side resistance, transformed to primary side resistance, added directly to primary side resistance, directly add कर देंगे क्या प्राइमरी साइड रेजिस्टेंस में। अब आप अगर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस लिखेंगे, how is the secondary side resistance represented, तो इग्नोर्ड कंप्लीटली, इग्नोर कर देंगे नहीं, represented as separate parallel component, no, option A is correct. Transform to primary side resistance, primary side resistance हो गया ना, इसको हम लोग क्या नेमिंग करते हैं, this is secondary winding resistance, secondary winding resistance, resistance, और ये इसका नेमिंग क्या होता है, secondary winding resistance referred to, referred to primary side. Primary side refer करने के बाद ये फॉर्मूला में चेंजेस होता है, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट ना, तो इसमें डाउट नहीं करिएगा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, A is correct. Next question पे मूव करते हैं, equivalent circuit refer to secondary side. In the equivalent circuit referred to secondary side, how is the primary side reactance adjusted? In the equivalent circuit referred to secondary side, how is the primary side reactance adjusted? बताइएगा। Refer to secondary side, how is the primary side reactance adjusted? तो प्राइमरी साइड का रेजिस्टेंस था x1, तो ये उधर जाने के बाद x1 डैश हो जाएगा, and then x1 number of turn से सेकेंडरी साइड में गया है तो n2 बाई n1 का स्क्वायर कर दीजिए, बस बात खत्म हो जाती है। Converted by the square of turns ratio, option A is correct. Added directly to the secondary reactance, no. Ignored completely, divided by turns ratio, no, ऐसा नहीं। Number of, uh, square times change होता है ना टर्न्स रेशियो के। तो देखिएगा Low voltage side LV to HV अगर आप जाते हैं तो एक चीज़ याद रखिएगा, वोल्टेज क्या होगा, इंक्रीज होगा। हाई वोल्टेज साइड में करंट की वैल्यू क्या होगी, रिड्यूस होगी। किस फैक्टर से, ए फैक्टर से, ए टाइम्स इंक्रीज होगा, ए टाइम्स रिड्यूस होगा। एंड, uh, इम्पिडेंस की जो वैल्यू है वो रेजिस्टेंस वगैरह की, या फिर इम्पिडेंस की वैल्यू के बारे में बात करें वी बाई आई, तो वोल्टेज कितने टाइम्स इंक्रीज हो रहा है, ए टाइम्स, तो ये कितने टाइम्स इंक्रीज होगा, ए। करंट कितने टाइम्स रिड्यूस हो रहा है, ए टाइम्स, तो ये अगेन ए से, ये जब ये वाला फंक्शन ए टाइम्स रिड्यूस हो रहा है तो ये एक बार और इंक्रीज हो जाएगा ना, तो इम्पिडेंस कितने टाइम्स इंक्रीज हो रहा है, ए और ए, ए स्क्वायर टाइम्स से इंक्रीज होगा। Where A is, A is H V by L V, high voltage side divided by low voltage side, क्योंकि ट्रांसफार्मर का टर्न्स रेशियो प्राइमरी सेकेंडरी के रेस्पेक्ट में नहीं डिफाइन किया जा सकता है, एच वी और एल वी के रेस्पेक्ट में डिफाइन किया जा सकता है, क्योंकि प्राइमरी और सेकेंडरी ट्रांसफार्मर्स में बार-बार चेंज होता रहता है। क्या आप प्राइमरी इधर भी रख सकते हैं, इधर से एक्साइटमेंट दे तो आउटपुट लो वोल्टेज साइड से देखने के लिए मिलेगा, लेकिन एच वी और एल वी हमेशा फिक्स रहता है ना, प्राइमरी सेकेंडरी चेंज हो सकता है, इसलिए टर्न्स रेशियो, अ, आप लोगों को एच वी और एल वी से डिफाइन करना चाहिए, स्टैंडर्ड नोशन। Then H V से अगर आप एल वी में जाते हैं तो क्या होगा, वोल्टेज की वैल्यू ए टाइम्स रिड्यूस होगी, करंट की वैल्यू ए टाइम्स इंक्रीज होगी, एंड इम्पिडेंस की वैल्यू वी बाई आई। तो वोल्टेज ए टाइम्स रिड्यूस हुआ है मतलब इम्पिडेंस ए टाइम्स रिड्यूस होगा, करंट ए टाइम्स इंक्रीज हुआ है तो ये जब ए टाइम्स इंक्रीज होगा तो ये क्या होगा, यहाँ का फंक्शन अगेन रिड्यूस होगा, तो impedance A square times reduce होगा ना। तो वोल्टेज और करंट ए के फैक्टर टर्न्स रेशियो से चेंज होते हैं, लेकिन इम्पिडेंस रेजिस्टेंस वगैरह A square times turns ratio square times से चेंज होता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, डाउट मत करिएगा, बहुत सिंपल सा लॉजिक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। How do you calculate the equivalent resistance referred to, uh, secondary side? The primary resistance RP and the turns ratio is N. Turns ratio आपको दिया हुआ है कि N1 ratio N2 क्या है, is equal to N. N का मतलब क्या हो, N ratio 1 हो गया, N ratio 1 हो गया। How do you calculate the equivalent resistance referred to secondary side if the primary resistance is, तो RP dash, RP dash की primary resistance referred to secondary side, secondary side is the primary resistance RP dash, primary resistance referred to secondary side क्या हो जाएगा, RP multiplied with Referred to secondary side है, रेफर्ड टू सेकेंडरी साइड है, तो ये देखिए सेकेंडरी साइड जा रहे हैं ना हम लोग, तो सेकेंडरी साइड का टर्न्स रेशियो क्या है, वन है सेकेंडरी साइड का, तो वन जिस तरफ जा रहे हैं आप उस तरफ के टर्न्स को ऊपर लिख दीजिए। ये लॉजिक है कि, अ, प्राइमरी साइड से सेकेंडरी साइड में जा रहे हैं तो सेकेंडरी साइड के टर्न्स को ऊपर लिख दीजिए, अगर सेकेंडरी साइड से प्राइमरी साइड में आ रहे हैं तो प्राइमरी साइड के टर्न्स को ऊपर लिख दीजिए। तो आप अपने लॉजिक के हिसाब से चल सकते हैं, एक नया लॉजिक सीख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो R P dash is equal to क्या आ गया, R P divided by N square. Option A is correct, option A is correct. तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। Next question, what is the formula to calculate the equivalent leakage reactance referred to the primary side if the secondary leakage reactance is excess and the turns ratio is n ratio 1, turns ratio is n ratio 1। तो ये सेकेंडरी साइड का है, referred to the primary side. अगर इसको हम लोग प्राइमरी साइड रेफर करते हैं तो X, X S dash secondary reactance refer to primary side चला जाएगा, राइट। तो देखिएगा एक्स एस हम लोगों ने लिखा, अब किस साइड जाना है, प्राइमरी साइड। प्राइमरी साइड का टर्न्स क्या है, एन है, तो एन को अभी हम लोग ऊपर रखेंगे, जिधर जाना है उसको ऊपर, उस तरफ ऊपर रख दीजिए वो नंबर ऑफ टर्न्स का स्क्वायर। तो मतलब यहाँ पे क्या आ गया, X multiplied with N square. Simple सी बात है। कौन सा आंसर करेक्ट है, ऑप्शन ए यहाँ पे भी करेक्ट है। देखिए जितना भी क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया अभी तक ए ए ए ए ऑप्शन आता जा रहा है, तो इससे ये मत अंदाजा मत लगा लीजिएगा कि आप मेन एग्जाम में भी बैठेंगे तो ए ही टिक करना है, अक्कड़ बकड़ बम्बे वो नहीं करना है। तो आपको एनालाइज करके जाइए, ब्यूटीफुली क्वेश्चंस को सॉल्व करिए with full of confidence, right, because you are engineers. Voltage regulation definition के बारे में बात करें, what is the definition of voltage regulation in transformer? The ratio of the no load voltage to the full load voltage, the difference between no load and full load voltage divided by full load voltage. तो ये मोस्ट करेक्ट आंसर है कि वोल्टेज रेगुलेशन जनरलाइज टर्म में अगर हम लोग डिफाइन करना चाहें तो V no load minus V full load divided by V full load multiplied with 100, ये आपका आ गया परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन। तो ये फॉर्मूला है सिंपल सा कि अगर voltage regulation calculation equivalent circuit हम लोग ड्रॉ करें तो कुछ इस तरीके से है। प्राइमरी वाइंडिंग पूरा total equivalent resistance R equivalent and X equivalent, और ये क्या होता था, ई टू होता था, right, and this is what E one.
E1 and this is what V2, V2। तो E2 और V2, नो लोड वोल्टेज क्या है? नो लोड वोल्टेज की लोड आपने कनेक्ट नहीं किया हुआ है, यहाँ पे आप लोड कनेक्ट करेंगे कि सोर्स साइड में कनेक्ट करेंगे? प्राइमरी साइड में तो लोड कनेक्ट करेंगे नहीं, प्राइमरी साइड में क्या कनेक्ट करेंगे? प्राइमरी साइड में सोर्स कनेक्ट करेंगे, सेकेंडरी साइड में लोड कनेक्ट करेंगे, ऐसा कुछ होता है कंस्ट्रक्शन। तो यहाँ का वोल्टेज और यहाँ के वोल्टेज, ये क्या है? नो लोड वोल्टेज, ये क्या है? फुल लोड वोल्टेज। कि, अ, लोड जब कनेक्ट कर दिया तो टर्मिनल वोल्टेजेस में क्या चेंजेस हो रहा है, तो कुछ इस तरीके से, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 9 of this session. Why is the voltage regulation significant in transformer operation? ये वाला हो गया ना, एट्थ वाला, option B is correct. Why is the voltage regulation significant in transformer operation? It ensures that transformer operates at maximum efficiency. No. It affects the stability of the transformer voltage under varying con-, load condition. ये सही है। It determines the power factor of the transformer. No. It influences the core loss of the transformer. तो ऑब्वियस सी बात है, सिंपल सा क्वेश्चन है। It affects the stability of the, uh, transformer voltage under varying load condition. Voltage regulation से, uh, significant क्यों है ट्रांसफार्मर ऑपरेशन में? कि ट्रांसफार्मर जो आपके डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर लोकल स्ट्रीट में लगा हुआ है उसमें वोल्टेज रेगुलेशन ज़्यादा होगा, आपके घर में क्या इफेक्ट पड़ेगा? जो भी ट्यूब लाइट वगैरह आपके घर में है फ्लिकरिंग देखने के लिए मिलेगा वोल्टेज फ्लक्चुएशन के कारण, या फिर फैन होगा तो वोल्टेज फ्लक्चुएशन के कारण स्मूथली रन नहीं करेगा। ये सारे प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई होंगे। इन ओल्डन डेज आपने देखा होगा विलेज एरिया में जो, अ, इनकैंडेसेंट लैंप होता था, लो वोल्टेजेस के कारण रेड टीन हॉट कंडीशन में जलता था, वो टोटली ग्लो नहीं कर पाता था। क्यों नहीं कर पाता था? Because of less voltage availability. तो यही सारे इशू हैं। वोल्टेज रेगुलेशन कम से कम, मिनिमम से मिनिमम होना चाहिए, अनडिजायर्ड है, वोल्टेज रेगुलेशन नहीं होना चाहिए मशीन्स में। आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, राइट, अगर डिटेल सेशन आपने देखा होगा। नेक्स्ट हम लोग बात करें कैलकुलेशन ऑफ वोल्टेज रेगुलेशन के बारे में। Calculation of voltage regulation, if the no load voltage of the transformer is 220 volt and the full load voltage is 210 volt, what is the voltage regulation? तो वोल्टेज रेगुलेशन क्या हो जाएगा? 220 minus 210 divided by 210 अगर आप करते हैं, मल्टीप्लाइड विथ 100 अगर आप कर देते हैं तो परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन निकल के आएगा। It is approximately equal to 4.76 percentage, 4.76 percentage. Option A is correct for this, right. तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसी तरीके से सॉल्व करिए, ब्यूटीफुली आइडिया क्रिएट करिए, करिए। अभी हम लोगों ने फॉर्मूला लिखा हुआ था ना, no load voltage minus full load voltage divided by full load voltage multiplied with 100। तो वही सारी चीजें दी हुई, जस्ट फॉर्मूला पे पुट करना है, आंसर निकालना। Factors affecting the voltage regulation, which of the following factor does not affect the voltage regulation of a transformer? तो कौन सा फैक्टर जो वोल्टेज रेगुलेशन को अफेक्ट नहीं करेगा? देखिए वोल्टेज रेगुलेशन का एक ये भी फॉर्मूला आपने देखा होगा, is the fraction of load, X is the fraction of load, fraction of load, load fraction, कितना फ्रैक्शन लोड का लगा हुआ है, हाफ लोड लगा हुआ है, फुल लोड लगा हुआ है, one fourth of the load लगा हुआ है। And R E per unit cos phi plus minus X C per unit sine phi. तो ये भी फॉर्मूला अगर आपने देखा होगा वोल्टेज रेगुलेशन कैलकुलेशन का, तो आपको पता है। देखिए कॉस फाई क्या होता है, पावर फैक्टर होता है ना, पावर फैक्टर पे डिपेंड करता है किस तरीके का पावर फैक्टर लगा हुआ है लीडिंग। और आपने वोल्टेज रेगुलेशन का कर्व भी एनालाइज किया होगा कुछ इस तरीके से कि unity power factor, this is UPF condition, unity power factor condition, this is lagging side, this is leading side, leading side, leading power factor, and this is lagging power factor. ये यूनिटी पावर फैक्टर, और ये क्या है, वोल्टेज रेगुलेशन का मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड ऑफ वोल्टेज रेगुलेशन। तो देखिएगा पॉजिटिव वोल्टेज रेगुलेशन लैगिंग में देखने के लिए मिलेगा, यूनिटी पे पॉजिटिव वोल्टेज रेगुलेशन, लीडिंग पे ये पूरा का पूरा रीजन लीडिंग का है, तो मतलब यहाँ पे नेगेटिव, पॉजिटिव वोल्टेज रेगुलेशन भी है, यहाँ तक जीरो वोल्टेज रेगुलेशन भी है और नेगेटिव वोल्टेज रेगुलेशन भी है। तो तीनों वोल्टेज रेगुलेशन कहाँ पे पॉसिबल है, लीडिंग पावर फैक्टर पे। तो पावर फैक्टर ऑफ लोड पे डिपेंड करेगा कि नहीं, बिल्कुल करेगा, लोड पावर फैक्टर पे डिपेंड करेगा। Which of the following factor not affected, तो याद रखिएगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, the transformer design and cone material, ambient temperature is the right answer. Ambient temperature पे नहीं डिपेंड करेगा, बाकी सारी चीजों पे करेगा। Number of turns in the primary winding, in the winding, तो ऑब्वियस सी बात है इस पे तो करेगा ही। Ambient temperature is the best option for this question, this kind of question. Next question पे चलते हैं हम लोग परसेंटेज रेगुलेशन के बारे में। What does the percentage voltage regulation indicate? Increase in voltage from no load to full load condition, decrease in current. Current के रेस्पेक्ट में हम लोग बात नहीं करेंगे वोल्टेज रेगुलेशन के बारे में, वोल्टेज रेगुलेशन वोल्टेज के रेस्पेक्ट में बात किया जाएगा। The ratio of the full load to no load voltage, no. To change in impedance of the load, no. Option A is correct. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आइडिया क्रिएट करिए कुछ इस तरीके से। नेक्स्ट इक्विवेलेंट सर्किट पैरामीटर पे क्वेश्चन है। In the equivalent circuit of the transformer, how is the magnetizing reactance typically represented? Uh, magnetizing reactance in series with the primary winding, in parallel with the core loss resistance. तो ऑब्वियस सी बात है मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस आपके आर नॉट के साथ सीरीज में पैरेलल में होता है ना, R naught X naught. This is I W, core loss component of current, no load current, and this is magnetizing current component of no load current. And ये जो करंट आ रहा है यहाँ से, इसको हम लोग बोलते हैं no load current, no load current. तो कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पे हम लोगों ने, अ, जो इसके अक्रॉस का वोल्टेज देखने के लिए मिलेगा, ये आपको देखने के लिए मिलता है ई वन। और आप जब फेजर ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरीके से करते हैं ना, ई वन और I naught, sorry I naught यहाँ पे रहता है आपका, एंड आई नॉट के दो कंपोनेंट होते हैं, I mu and I W. I W की वैल्यू कम होती है, आई म्यू की वैल्यू ज़्यादा होती है। कुछ इस तरीके से आप, अ, फेजर डायग्राम ड्रॉ करते हैं, राइट। तो ये था आपका। तो क्या बोल रहा है, magnetising reactance is typically represented in parallel with core loss resistance. Option B is correct. तो in parallel with the core loss resistance, this is core loss resistance, core loss resistance, resistance. और ये क्या है, मैग्नेटाइजिंग, मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस। डिटेल सेशन में अच्छे से आप लोगों को लर्न करने का मौका मिलेगा। Transformer and core loss, how does the loss resistance affect the efficiency of the transformer? तो लॉस रेजिस्टेंस जो है आर नॉट, वो कैसे अफेक्ट करेगा आपके ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी को? This is core loss component है ना, core loss component, core loss component. तो एफिशिएंसी क्या होता है, output divided by input. Input is equal to क्या होता है, output plus loss. Input is equal to output plus loss, और लॉस तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ना, output divided by input is equal to output plus loss. तो ऑब्वियस सी बात है, लॉस जब बढ़ेगा तो एफिशिएंसी क्या होगी, ड्रॉप डाउन हो जाएगी, एफिशिएंसी कम हो जाएगी। तो ट्रांसफार्मर कोर लॉस, तो how does the loss resistance affect the efficiency? Loss resistance जब वेरी करेगा तो लॉसेस इंक्रीज होंगी, एफिशिएंसी कम हो जाएगी। It increases the core losses and decreases the efficiency, it decreases core losses and increases efficiency. तो ऑब्वियस सी बात है, option A is correct. It has no effect on efficiency, it increases the transformer impedance. नहीं, option A is correct. Fourteenth का option A is correct without any hesitation, right. Next question पे चलते हैं, लास्ट सेशन, सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, voltage regulation in practical transformer. In a practical transformer what is usually the goal for voltage regulation? To minimize the variation of the secondary voltage, to maximize the core losses, to increase the leakage reactance, decrease the turns ratio. Obviously बात है minimize the variation in the secondary voltage. Voltage regulation क्यों कैलकुलेट किया जाता है कि वोल्टेज रेगुलेशन कैलकुलेट करके जितना वोल्टेज रेगुलेशन आ रहा है, बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो टर्न्स रेशियो वगैरह वेरी करा के हम लोग टैपिंग यूज करके सेकेंडरी वोल्टेज, सेकेंडरी जो लोड वोल्टेजेस अवेलेबल है उसको एडजस्ट कर सकें कि जितना मिनिमम से मिनिमम वोल्टेज रेगुलेशन हो मशीन में उतना ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा है। तो सेकेंडरी टर्मिनल वोल्टेज अगर वेरी करेगा तो उसी के साथ तो आपके घर के सारे अप्लायंसेस कनेक्टेड हैं, सारे के सारे ज़्यादा इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएगा। इस फैन की रेटिंग है 220 वोल्ट, लेकिन अगर इसमें मैं सप्लाई कर दूं 240 वोल्ट, 260 वोल्ट या फिर 400 वोल्ट, तो ऑब्वियस सी बात है इसका इंसुलेशन फेल कर जाएगा ना सीलिंग फैन का, तो सीलिंग फैन दूसरा लाना पड़ेगा। तो एज अ कंज्यूमर आप अब ये चाहेंगे क्या? नहीं चाहेंगे। या फिर एज अ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर आप ये चाहेंगे क्या? नहीं। आपके कंज्यूमर आपसे सेटिस्फाई रहे ये आप चाहेंगे। तो to minimise the variation in the secondary voltage, इसलिए हम लोग वोल्टेज रेगुलेशन प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर में कैलकुलेट करते हैं। तो इन ब्यूटीफुल क्वेश्चंस के साथ आज का एग्जाम रेल का इस सीरीज अभी ही एंड करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में, सॉरी नेक्स्ट सेशन में अगेन एग्जाम रेल की सीरीज में ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात करेंगे। और तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और GATE ACADEMY के चैनल के साथ बने रहिए। कोई डाउट आता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछने की कोशिश करिए। And very very all the best for your examination. Thank you.